Hello everyone, Tikles academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम फ्रिक्शन यूनिट को आगे बढ़ाएंगे और आज हम फ्रिक्शन का फोर्थ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। वैसे इसके पहले ऑलरेडी हमने इसके थ्री प्रॉब्लम्स लिए थे, उसी के साथ साथ engineering mechanics and applied mechanics subject में और भी कई नंबर ऑफ टॉपिक स्टडी किए थे। तो इसके पहले के सभी प्रॉब्लम्स और सभी टॉपिक स्टडी करने के लिए आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको इसके पहले के सभी टॉपिक्स के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। वो लिंक पे क्लिक करके आप आसानी से इसके पहले के सभी वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज हमें फ्रिक्शन यूनिट का फोर्थ प्रॉब्लम सॉल्व करना है। तो देखिए जो आज हमें प्रॉब्लम सॉल्व करना है वो आपके सामने है। ये प्रॉब्लम के लिए क्वेश्चन क्या रहेगा? क्वेश्चन रहेगा find the value of weight W if the body is in limiting equilibrium condition. तो ये प्रॉब्लम हमें सॉल्व करना है और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हम बिल्कुल वही कंडीशन का यूज करेंगे और वही टेक्निक का यूज करेंगे जो हमने इसके पहले के सभी थ्री प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। ये प्रॉब्लम सॉल्व करते समय सबसे पहले आप ब्लॉक का एफबीडी बनाएंगे। एफबीडी ड्रॉ होने के बाद हम उसमें इक्विलिब्रियम कंडीशंस यूज करेंगे, फ्रिक्शनल फोर्स का फॉर्मूला यूज करेंगे और वहां पे जो कुछ भी अननोन है, जो कुछ भी फाइंड आउट करने के लिए कहा है वो हम फाइंड आउट करेंगे। क्वेश्चन अगर आप प्रॉपरली पढ़ेंगे, क्वेश्चन जो है वो आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से आप देख सकते हैं। तो क्वेश्चन में लिखा है कि find the value of weight W। ये देखिए यहां पे एक ब्लॉक है, ठीक है ना, ये एक ब्लॉक है, ब्लॉक का वेट है W और वो W absent है, हमें W find out करना है। और ये ब्लॉक को पाँच सौ न्यूटन फोर्स से पुश किया जा रहा है। ये देखिए इसको पाँच सौ न्यूटन फोर्स से पुश कर रहे हैं और ये जो फोर्स है ये इंक्लाइंड है, तीस डिग्री से इंक्लाइंड है, उसका एंगल दिया है। और ये जब ब्लॉक जब मूव करेगा तो ब्लॉक और सरफेस के बीच में फ्रिक्शन होगा। जब फ्रिक्शन होगा तो वहां पे coefficient of friction mu zero point two five ऐसा यूज करना है। तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले जैसा हमने कहा था पहले हम एफबीडी बनाएंगे, तो ये हम लिखेंगे F B D of block, F B D of block. सबसे पहला काम है एफबीडी ड्रॉ करना। बिना एफबीडी के आप सॉल्व कर नहीं सकते, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है कि body is in limiting equilibrium. Limiting equilibrium का अर्थ यह है कि इसका मतलब बॉडी जो है वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में है और ऐसे में आप जो है बॉडी का एफबीडी ड्रॉ करेंगे और एफबीडी ड्रॉ होने के बाद एफबीडी में आप इक्विलिब्रियम कंडीशंस यूज करेंगे। बिना इक्विलिब्रियम कंडीशंस के कभी भी फ्रिक्शन के प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते। तो चलो फिलहाल हम ये एफबीडी में सबसे पहले ये देखिए हमने ब्लॉक बना दिए और ब्लॉक का वेट हम सबसे पहले शो करेंगे। ब्लॉक का वेट जो कि W है वो अननोन है, तो फिलहाल यहां पे W जो अननोन है वो अननोन के फॉर्म में ही रहने देंगे। और ये देखिए ये हम ऐसा एफबीडी बना रहे हैं और यहां पे वेट का वैल्यू जो है वो W हम यहां पे लिखेंगे W। Wait हमेशा सेंट्रली वर्टिकली डाउनवर्ड होना, तो ये हमने यहां पे लिख दिया वेट that is W। Then यहां पे जो इंक्लाइंड फोर्स है वो एज it is हम यहाँ पे इंक्लाइंड लेंगे, that is five hundred newton का इंक्लाइंड फोर्स है। एक्चुअली वो एक पुशिंग फोर्स है, यहाँ पे फाइव हंड्रेड न्यूटन हम यहाँ पे लिख देंगे, ये एक पुशिंग फोर्स है जो कि थर्टी डिग्री से इंक्लाइंड है। तो एफबीडी ड्रॉ करते समय सबसे पहले हमें ब्लॉक का वेट शो करना होता है। तो सबसे पहले हमने ब्लॉक का वेट शो करें, that is centrally vertically downward. Weight show करने के बाद सरफेस रिएक्शन शो करना है। तो ये देखिए, ये हम सरफेस रिएक्शन शो करेंगे। सरफेस रिएक्शन बोलो या सपोर्ट रिएक्शन बोलो, सरफेस रिएक्शन सपोर्ट रिएक्शन हमेशा परपेंडिकुलर टू the surface होता है। तो ये देखिए, ये हमने सरफेस रिएक्शन शो की। सरफेस रिएक्शन को हम आर से शो करेंगे, exactly perpendicular to the surface of support. और ये ब्लॉक जो है पाँच सौ न्यूटन फोर्स से पुश करने के बाद ये ब्लॉक जो है वो कौन से साइड में मूव करेगा, माने मोशन इसका कहां है वो आपको चेक करना पड़ेगा। इसका जो मोशन है, इसका मोशन लेफ्ट साइड में होगा, क्योंकि जाहिर सी बात है उसको राइट साइड से पुश किया जा रहा है। ये देखिए, जब आप इसको राइट साइड से पुश करेंगे तो इसका जो मोशन है हम यहां लिख देंगे कि मोशन जो है वो यहां पे लेफ्ट साइड है, इधर से उसको पुश किया जा रहा है राइट साइड से, तो ब्लॉक जो है वो लेफ्टवर्ड मूव करेगा। जब ब्लॉक मूव करेगा तो ब्लॉक और सरफेस के बीच में फ्रिक्शन होगा, और जब फ्रिक्शन होगा तो वहां पे आपको फ्रिक्शनल फोर्स भी शो करना है। तो चलो हम फ्रिक्शनल फोर्स शो करेंगे। फ्रिक्शनल फोर्स हमेशा opposite to the motion show करना होता है। ब्लॉक जो है वो लेफ्टवर्ड मूव कर रहा है तो हमें फ्रिक्शनल फोर्स राइटवर्ड शो करना है, लेकिन शो करते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है, frictional force must be perpendicular to the normal reaction. जो नॉर्मल रिएक्शन है आर, ये नॉर्मल रिएक्शन पे फ्रिक्शनल फोर्स एग्जैक्टली परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो फ्रिक्शनल फोर्स आपको इस तरह से शो करना है। तो ये देखिए, ये हमने फ्रिक्शनल फोर्स शो किए, फ्रिक्शनल फोर्स एफ, और ये जो रिएक्शन है ये एग्जैक्टली फ्रिक्शनल फोर्स जो है ये सरफेस रिएक्शन पे, that is normal reaction पे हमने ये परपेंडिकुलर शो किए। और ये अब हम चेक करेंगे कि ये एफबीडी कंप्लीट हुआ है क्या। तो ये एफबीडी कंप्लीट नहीं हुआ है। एफबीडी कंप्लीट क्यों नहीं हुआ, उसका रीजन ये है, जब तक आप इंक्लाइंड फोर्सेस को रिजॉल्व नहीं करते तब तक एफबीडी कंप्लीट नहीं होता है। तो ये देखिए, यहाँ पे एक पाँच सौ न्यूटन का इंक्लाइंड फोर्स है, तो रूल के हिसाब से हम इंक्लाइंड फोर्स को यहाँ पे रिजॉल्व करेंगे। इंक्लाइंड फोर्स को रिजॉल्व करने के बाद ही, इंक्लाइंड फोर्स को रिजॉल्व करने के बाद एफबीडी कंप्लीट होगा। और इंक्लाइंड फोर्स को रिजॉल्व करते समय हमें एंगल चेक करना है कि एंगल कौन से साइड के साथ है। जो साइड में एंगल है वो साइड का कंपोनेंट आपको कॉस लिखना है। तो ये पाँच सौ न्यूटन का फोर्स तीस डिग्री से इंक्लाइंड है और तीस डिग्री जो एंगल है वो हॉरिजॉन्टली है, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमने लिखे यहाँ पे कॉस थर्टी और वर्टिकल कंपोनेंट हम यहाँ लिखेंगे साइन थर्टी। तो ये हम लिखेंगे पाँच सौ साइन ऑफ थर्टी डिग्री। ये देखिए हॉरिजॉन्टली यहाँ पे हमने लिखे कॉस थर्टी और वर्टिकली साइन थर्टी, क्योंकि हॉरिजॉन्टली एंगल दिया है इसलिए। तो फाइनली अब ये एफबीडी पूरा कंप्लीट हो गया और अब हमें इसको सॉल्व करना है। कोई भी एफबीडी ड्रॉ करते समय सबसे पहले यहाँ पे आपको सबसे पहले वेट शो करना होता है। तो सबसे पहले हमने वेट डब्ल्यू रखे, then हमने सरफेस रिएक्शन शो करे perpendicular to the surface, then हमने यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स शो किए जो कि राइटवर्ड होगा because friction, क्योंकि ब्लॉक जो है वो लेफ्ट साइड में मूव कर रहा है इसलिए फ्रिक्शनल फोर्स राइट साइड में। Then five hundred newton inclined force को हमने दो पार्ट में रिजॉल्व कर दिए, क्योंकि इंक्लाइंड फोर्स को रिजॉल्व करने के बाद ही आप एफबीडी कंप्लीट ऐसा आप बोल सकते हैं। तो अब ये एफबीडी कंप्लीट हो चुका है और अब हम यहाँ equilibrium conditions one by one apply करेंगे। यहाँ पे टोटल तीन इक्विलिब्रियम कंडीशंस हम यूज कर सकते हैं, लेकिन जो थर्ड कंडीशन है वो अप्लाई करते समय आपको चेक करना पड़ेगा कि डिस्टेंस वगैरह दिया है क्या। टोटल तीन कंडीशंस क्या है? पहली कंडीशन है summation of F of x equals to zero, second condition है summation of F of y equals to zero और थर्ड कंडीशन है summation of moment equals to zero. Moment apply करते समय जो थर्ड कंडीशन है वो मोमेंट अप्लाई करते समय कोई ना कोई पॉइंट होना चाहिए या कुछ ना कुछ डिस्टेंस दिया होना चाहिए। यहां ऐसा कुछ भी नहीं दिया है तो मोमेंट जो थर्ड कंडीशन है वो हम यूज नहीं करेंगे, हम सिर्फ दो कंडीशन का यूज करके सॉल्व करेंगे। लेकिन यहां पे एक और फार्मूला है जो आपको हेल्प करेगा, वो है फ्रिक्शनल फोर्स का फार्मूला। हम यहां फ्रिक्शनल फोर्स एफ का फार्मूला यूज कर सकते हैं जो कि होता है म्यू इंटू are. तो चलो हम यहां पे ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। क्या फाइंड आउट करना है एक बार चेक करेंगे। क्वेश्चन में लिखा है find the value of weight W, हमें डब्ल्यू फाइंड आउट करना है। तो चलो यहां पे वन बाय वन सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम equilibrium condition number one, first condition हम यहां अप्लाई करेंगे, summation of F of x equals to zero. ये फर्स्ट कंडीशन है। Summation of F of x क्या होता है? Summation of F of x माने समेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्सेस, मतलब यहां जितने भी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है उनका समेशन हमें करना है। अब ये हॉरिजॉन्टल फोर्सेस क्या है, वर्टिकल फोर्सेस क्या है, उनका समेशन कैसे करना, इंक्लाइंड फोर्सेस को कैसे डिफरेंट डिफरेंट वे से रिजॉल्व करना, मोमेंट कैसे अप्लाई करना, ये सब कुछ हमने इसके पहले मेथड ऑफ रिजोल्यूशन में कवर किए थे, मोमेंट के टॉपिक में भी हमने कवर किए थे, वैरिग्नॉन थ्योरम के भी टॉपिक में हमने कवर किए थे। तो ये सभी इसके पहले के वीडियो जो है वो आपको देख लेना चाहिए, उससे आपका कॉन्सेप्ट ज्यादा क्लियर हो जाएगा। आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको ENGINEERING MECHANICS ये प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। ये प्लेलिस्ट में आपको ये सभी प्रकार के वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। तो चलो फिलहाल हम ये प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हमें इक्विलिब्रियम कंडीशन यूज करना है और इक्विलिब्रियम कंडीशन देखिए, फर्स्ट कंडीशन अप्लाई यहां अप्लाई कर रहे हैं summation of F of x equals to zero. Summation of F of x माने समेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्सेस। यहां जितने भी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है उनका समेशन करना है। कितने हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है पहले चेक करो, उनको काउंट करो। तो यहां सिर्फ दो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है, एक है फोर्स एफ और एक है पाँच सौ कॉस थर्टी। बस ये दो समेशन, बस ये दोनों का ही समेशन करना है। और समेशन करने का रूल हमने यहां लिखा है, राइट साइड जाने वाले फोर्सेस प्लस, तो लेफ्ट साइड जाने वाले फोर्सेस माइनस। ये देखिए फोर्स एफ राइट साइड जा रहा है तो फोर्स एफ प्लस में लो, ये पाँच सौ कॉस थर्टी लेफ्ट साइड जा रहा है तो ये हम माइनस में लेंगे, पाँच सौ cos of thirty equals to zero, बस इतना ही आएगा। अब यहाँ पे पाँच सौ कॉस थर्टी को हम कैलकुलेटर में सॉल्व करेंगे, पाँच सौ कॉस ऑफ थर्टी, तो ये आंसर आ चुका है that is four three three point zero one two. और कैलकुलेटर डिग्री मोड में होना चाहिए, तो finally F four three three point zero one two newton. तो हमें फ्रिक्शनल फोर्स एफ यहां पे मिल चुका है। फर्स्ट कंडीशन हमने अप्लाई कर दिए, summation of F of x equals to zero, ये कंडीशन के थ्रू हमने एफ निकाले। लेकिन प्रॉब्लम में आगे बढ़ेंगे हम, अब एफ का यूज करके हम आर फाइंड आउट करेंगे। आर माने क्या है? आर माने नॉर्मल रिएक्शन। हम यहां पे नॉर्मल रिएक्शन फाइंड आउट करेंगे। वैसे summation of F of x first condition के बाद summation of F of y apply करना चाहिए था। सेकंड कंडीशन होता है summation of F of y, लेकिन हम summation of F of y अभी नहीं करेंगे, हम पहले फ्रिक्शनल फोर्स का फार्मूला यूज करेंगे और आर फाइंड आउट करेंगे।
Summation of F of Y इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि summation of F of Y माने समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस, और यहां पे वर्टिकल फोर्सेस में W भी अननोन है और R भी अननोन है, दो दो अननोन है, दो अननोन एक इक्वेशन में सॉल्व नहीं होते, इसलिए हमने summation of F of Y अभी नहीं करना है, वो हम बाद में करेंगे। पहले हम फ्रिक्शनल फोर्स का फार्मूला यूज करेंगे और are find out करेंगे। तो चलो यहां पे F का यूज करके हम F और म्यू का यूज करेंगे। देखिए यहां पे म्यू दिया है, म्यू माने क्या, म्यू माने coefficient of friction. F और म्यू का यूज करके are find out करेंगे। तो चलो हम यहां लिखेंगे frictional force, just a minute, हम यहां लिखेंगे frictional force, frictional force F equals to mu into R, ये हमने फार्मूला लिख दिए F equals to mu into R। और यहां पे अगर हमें R find out करना है तो ये हो जाएगा F by mu, तो हम लिखेंगे F divided by mu. और F का वैल्यू क्या है पता है, F का वैल्यू ये है that is four three three point zero one two, और म्यू का वैल्यू प्रॉब्लम में दिया है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, तो हमें R का वैल्यू यहां पे मिल जाएगा। बहुत ही आसानी से हम ये कैलकुलेटर में सॉल्व करेंगे, four three three point zero one two divide by zero point two five, तो ये आंसर आ चुका है that is one seven three two point zero four eight. तो फाइनली ये हमें नॉर्मल रिएक्शन यहां पे R मिल चुका है, लेकिन प्रॉब्लम कंप्लीट नहीं हुआ। हमें यहां पे W find out करना है, W माने वेट ऑफ that block. तो ये W find out करने के लिए अब हम इक्विलिब्रियम कंडीशन यूज करेंगे, summation of F of Y. जो कंडीशन हमने स्किप किए थे वो कंडीशन अब हमें अप्लाई करना है। Summation of F of X के बाद हमने यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स का यूज किए, are find out किए, और अब हम summation of F of Y करेंगे जो कि सेकंड इक्विलिब्रियम कंडीशन है, summation of F of Y equals to zero. और ये समेशन करने का रूल है वर्टिकली ऊपर जाने वाले फोर्सेस प्लस। तो यहाँ पे summation of F of Y माने समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेस, कितने वर्टिकल फोर्सेस है पहले काउंट करो, तो यहाँ टोटल तीन वर्टिकल फोर्सेस है, तीनों का समेशन करना है। समेशन करने का रूल हमने यहाँ लिखा है वर्टिकली ऊपर जाने वाले फोर्सेस प्लस, तो नीचे आने वाले फोर्सेस माइनस। Are देखिए ऊपर जा रहा है तो प्लस में आएगा, ये W जो है ये नीचे आ रहा है माइनस में आएगा, और ये पाँच सौ साइन थर्टी नीचे आ रहा है ये भी माइनस में आएगा। तो चलो हम यहाँ पे इक्वेशन बनाते हैं, W नीचे आ रहा है तो हम लिखेंगे माइनस W, then यहाँ पे R जो है वो ऊपर जा रहा है तो हम लिखेंगे R plus, और पाँच सौ साइन ऑफ थर्टी नीचे आ रहा है तो ये माइनस इक्वल्स टू जीरो। यहाँ पे R का वैल्यू लिखो और ये हम लिखेंगे माइनस W plus R का वैल्यू है one seven three two point zero four eight minus five hundred sine thirty को सॉल्व करेंगे कैलकुलेटर में तो ये हो गया टू फिफ्टी। जरा चेक करेंगे five hundred sine of thirty, yes बिल्कुल टू फिफ्टी। और अब ये दोनों का सब्सट्रैक्शन करो तो ये माइनस W, ये दोनों का सब्सट्रैक्शन करना पड़ेगा तो one seven three two point zero four eight minus यहाँ पे टू फिफ्टी, तो ये आंसर आ चुका है हमारे पास that is plus में one four eight two point zero four eight. और अब इसको राइट साइड में शिफ्ट करो, सो देयरफॉर यहाँ पे W equals to one four eight two point zero four eight newton, और यही वेट ऑफ ब्लॉक है। ब्लॉक का वेट हमें मिल गया तो प्रॉब्लम यहां पे कंप्लीट हो गया। तो क्वेश्चन में जो कुछ भी लिखा था वो हमने सॉल्व कर दिए। क्वेश्चन में लिखा था find the value of weight W, हमें W find out करना था, इसका मतलब ब्लॉक का वेट, तो ये है वो ब्लॉक का वेट जो हमने सॉल्व कर दिए। तो प्रॉब्लम यहां पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये था फ्रिक्शन यूनिट का प्रॉब्लम नंबर फोर। इसके आने वाले वीडियोस में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। इसके पहले ऑलरेडी हमने इसके थ्री प्रॉब्लम्स लिए थे, वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए। उसी के साथ साथ engineering mechanics and applied mechanics subject में और भी number of other topic study किए थे, तो वो सभी टॉपिक्स और सभी प्रॉब्लम स्टडी करने के लिए आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको इसके पहले के सभी टॉपिक्स के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। वो लिंक पे क्लिक करके आप आसानी से इसके पहले के सभी वीडियोस देख सकते हैं। आपको अगर आज का वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स जिनको इसकी जरूरत है आप उनके साथ इसको शेयर करिए। कुछ डाउट्स है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और आपने अगर अभी भी अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करिए ताकि इसी तरह का यूजफुल वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.